So guys, इस वीडियो में हम बात करेंगे Motorola के एक और नए स्मार्टफोन के बारे में जो कि officially announce हो चुका है और दोस्तो ये Motorola की तरफ से सबसे सस्ता 5G स्मार्टफोन होने वाला है इस स्मार्टफोन का नाम होगा दोस्तो Moto G 5G Plus जी हां दोस्तो थोड़ा confusing name है लेकिन अगर इसके बीच में 5G नहीं लगाते तो भी ये काफी अच्छा होता Moto G 5G Plus दोस्तो एक नया स्मार्टफोन है जो कि आपको mid-range segment में देखने को मिलेगा और काफी अच्छी specs के साथ में दोस्तो ये announce हुआ है तो इस वीडियो में हम detail में बात करेंगे इसकी सभी specs के बारे में इसके अलावा दोस्तो इसके price और expected launch date पे भी हम बात करेंगे तो सब को पता है दोस्तो कि Motorola 1 के बाद एक काफी अच्छे smartphone market में लेके आ रहा है और इन सभी smartphone के साथ दोस्तो काफी अच्छा comeback मोटो ने किया है तो इस वीडियो में जल्दी से बात कर लेते हैं इस smartphone की सभी specs के बारे में तो सबसे पहले बात करते हैं अगर इसके display की तो यहाँ पे आपको एक बड़ा display देखने को मिलेगा जो की 6.7 इंच का होगा और यह एक full HD plus LCD display है दोस्तो जो की HDR10 के support के साथ में आता है अच्छी बात यह है कि यहाँ पे आपको 90 Hz का refresh rate देखने को मिलता है इसके अलावा Gorilla Glass 5 की protection यहाँ पे दी गई है अगर design की बात करते हैं तो यह एक लंबा display है दोस्तो जो की 21 by 9 की aspect ratio के साथ में आता है और यही पे इसमें dual punch hole का design दिया गया है तो display wise definitely आपको अच्छा experience देखने को मिलेगा क्योंकि यहाँ पे एक smooth performance मिलेगी 90 Hz की refresh rate के साथ में इसके बाद दोस्तो बात करते हैं इस smartphone की performance के बारे में तो यहाँ पे भी काफी अच्छा काम करने वाला है Motorola यहाँ पे आपको snapdragon 765 chipset देखने को मिलेगा और इसके साथ दोस्तो यह 5G के साथ में आने वाला है अगर variants सी बात करते हैं तो आपको 2 variants देखने को मिलेंगे जिसमें की आपको 4GB और 6GB का RAM देखने को मिलेगा इसके लाओ दोस्तो आपको 64 और 128GB की UFS 2.1 storage इसमें दी गई है अच्छी बात यह है दोस्तों की expandable storage का option आपको देखने को मिल जाएगा तो आप इसमें microSD card लगा कि storage को expand कर सकते हैं इस processor के साथ दोस्तों mid-range segment में काफी अच्छा option होने वाला है और definitely सभी smart phones को एक अच्छी टकर देगा अगर बात करें इसके camera's की तो 48MP का quad camera setup आपको back में देखने को मिलता है जिसमें 48MP के primary camera के साथ में 8MP का ultra wide angle camera 5MP का macro lens और 2MP का depth sensor दिया गया है इसमें आपको 4K video recording का support देखने को मिलेगा और इसके अलबा दोस्तों आपको काफी अच्छे camera features देखने को मिलेंगे तो अगर आप group selfies लेना चाहते हैं तो यह आपके लिए काफी अच्छा रहेगा इस smartphone की एक और highlight दोस्तों वो है इसकी battery जी हाँ दोस्तों Motorola के बाट की smartphone की तरह इसमें भी आपको एक बड़ी battery देखने को मिलती है और इसमें 5000 mAh की battery दी गई है जो की 20W की fast charging के साथ में आती है Motorola ने अपनी fast charging को 18W से बढ़ा के 20W किया है इस smartphone में लेकिन दोस्तों यहाँ पर थोड़ी और improvement हो सकती थी और at least आपको 30W तक की fast charging का support देना चाहिए था अगर कुछ और details की बात करें तो 3.5 mm का jack आपको देखने को मिल जाएगा इसके अलावा आपको side में लगा हुआ fingerprint scanner देखने को मिलता है और दोस्तो NFC वगरा का support भी इसके अंदर देखने को मिल जाएगा इन सभी specs के साथ में दोस्तों जो इस smartphone का एक और main feature है वो इसका stock android experience जी हाँ दोस्तों Motorola के सभी smartphones में आपको stock android देखने को मिलता है तो यहाँ पर यह काफी कमाल की बात है और काफी सारे customers को यह definitely पसंद आता है इस smartphone में दोस्तों आपको एक 8GB RAM का अगर option दे देते तो काफी अच्छा हो सकता था इसके अलावा अगर Super AMOLED डिस्पले होती तो और भी ज़्यादा कमाल का यह smartphone होता और OnePlus जो Node smartphone आएगा उसको काफी अच्छी टक कर देता Still दोस्तों एक अच्छा performer होगा यह अगर एक अच्छे price पे इंडिया में आता है European market में दोस्तों यह officially launch हो चुका है और इसका price approach 30,000 से start है लेकिन अगर यह Indian market में आएगा तो definitely इसका price थोड़ा कम होगा और आपको यह 20-25,000 रुपे के बीच में देखने को मिलेगा जो कि इसका starting variant होगा इस price में दोस्तों यह काफी कमाल का option हो जाएगा क्योंकि इसके अंदर आपको काफी अच्छी performance देखने को मिलेगी एक बड़ा display देखने को मिलता है 90 Hz के साथ में इसके लावा एक कमाल की battery और एक अच्छा camera setup भी दिया गया है ऐसा expected है दोस्तों की next month तक ही आपको इंडिया में देखने को मिल सकता है तो definitely आप इसका wait कर सकते हैं अगर आप 20-25,000 रुपे के बजट में एक नया smartphone देख रहे हैं आप हमीं बताएं दोस्तों की आप Moto G5G Plus smartphone के बारे में क्या सोचते हैं और क्या आप इस smartphone में interested होंगे अगर आपका कोई comment है तो आप लिख सकते हैं इसके लावा दोस्तों वीडियो अच्छे लगी तो like कर दीजिए और ऐसी tech videos के लिए चैनल को subscribe कर लिजिए मैं मिलता आपको नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए goodbye have a nice day